चाट तो आपने कई बार हैं पर आपने क्या इस तरीके से चाट को खाया है इसमें भर-भर के घीर आला जाता है तो भाई ये चाट की सपेस्लिटी है इसी वाज़े से यह चाट का राजा भी कहलाता है तो फ्रेंड्स ये है बनारस की फीमस टामाटर चाट आएए इस पेन या कड़ाई जिसमें भी आप बनाना चाहते हैं गेस पे रखकर गरम कर लीजिए गरम करने के बाद आपको दो चम्मच गी डाल देना है इसे रिफाइन डायल में भी बना सकते हैं चाप की इस पेसिलिटी यहीं से श्टार्ड हो जाती है कुछ साही फ्लीवर से इसमें तो रैस्पी फुल वाच कीजिएगा दो चम्मच हमने पपी सिल्ट्स एड़ कर दिये हैं खसकस के दाने ज्यादा मात्रा में डाले जाते हैं इन्हें सोटे होने के बाद पास से शे गार्लिक चॉप्ड करके रखे थे उन्हें एड़ कर देंगे तू चॉप्ड ग्रेंचि या ग्राइंड करके इसका पेष्ट भी बना करके डाल सकते हैं जो तरीका आसान लगे मसालों को लो फ्लीम में भून करके तयार करना है और इस्टेब बाइस्टेट मसालों को डालते रहना है हाई फ्लीम में मसालें जल जाते हैं हाप टीस्पून हीं पाऊडर एड külle करते हैं। जिससे चार्ब में जो ख़दा ही पड़ती है उसका प्रावराबर हो जाता है। हाज ब्रॉटीजम करियांद़ पाऊड़र श्मार के यहां ॅधहिए対 में डॉटीज यह नहीं है technology rinse कच्चपन निकल जाए इसके बाद जू टमाटर हमने काट के रखेते हैं उसे भी एड़ कर देना है तो टमाटर डालने के बाद गैस की फ्लीम को मीडियम हाई कर देना है जिससे टमाटर के जो एस्टर पानी हो सोग जाएगा एक से दो मिनिट के लिए तमाटरों को धग भी है कली अधी ऑफ टमाटर ठोड़े सॉक्ट हो जाएंगा हाप की इस पून से थोड़ा जादा काला नमक डाल देते हैं यसा चाट कर बढ़ा जाता है हां बढ़ा खु ऑलगी ज्igor ज्युवाधे। मिरचे पाउडर एड़ कर देते हैं भुने हूए गन्या और चीरे का पा अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग कुकिंग सॉल्ट एड़ कर देना आप चाहो तो यहां पर काला नमक भी एड़ कर सकती हैं एक बार फिर से ब्लैक पेपर पाउडर एड़ कर देंगे थोड़ा सा गरम मसाला एड़ कर देंगे टमाटर भी सॉप्ट हो गए हैं और मसाली भी तैयार हो गए हैं तो कुछ देर इन हैं और हम धक्की पकाते हैं जिसे अच्छे तरीके से टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे हम बनाएंगे मीठी चासनी तो गैस पे पैन घरम करने के बाद तीन से चार चमच सुगर एड़ कर देंगे सुगर एड़ करने के बाद हाप कॉंटिटी से थोड़ा जादा पानी एड़ करते हैं तो चासनी बहुत जल्दी बन करके तयार होती है ज्यादा पानी एड़ करते हैं तो चासनी को काफी उबालना पड़ता है इन छोटी छोटी सी बातों का ध्यान रखते हुए हम किसी भ हमारा खाना या नास्ता जो भी हम बना रहे हैं बहुत अच्छा बन करके तैयार होता है वर्म टी स्पून क्यूमन सेट्स पाउडर एड़ कर दी हैं इसको बनाने के लिए आपको क्यूमन सेट्स को डोश्ट करना पड़ेगा और उसमें थोड़ी सी हिंग डाल करके पीस दानने के बाद चास्नी में क्यूमन सेट्स के दाने नहीं है पर मुझे चास्नी में क्यूमन सेट्स के दाने वाला फ्लेबर ज्यादा पसंद आता है गैस की फ्लेम को हाई कर देते हैं, चास्नी को कुछ देर उबलने देते हैं हमें एक या दो तार की चास्नी नहीं बनाना है, सिर्फ ये चेक करना है कि चास्नी थोड़ी सी चिपचिपी रहे चास्नी बिल्कुल तैयार है, गैस की फ्लेम को आफ कर देते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, आप इनको पोटेटो मैसर या एस पेचलो से दबा करके मैस कर सकते हैं, इमली का पल्फ बनाजे उसे भी एड़ कर देते हैं, आप इमली ना डालना चाहें, तो यहाँ पराम चुछ पाउडर भी आप एड़ कर सकते हैं, सबी चीजों को एक साथ मिक्स कर देते हैं, टमाटर की ग्रीपी गाड़ी है, तो यहाँ हाप ग्लास बटर या फिर एक कप पानी यहाँ एड़ कर देना है, टमाटर कुछ देर पकने देते हैं, तब तक हम आलू को मैस करके तयार कर लेते हैं, मैंने छोटे बड़ी साइज में छे आलू इस्तमाल किये हैं, अगर एक ही साइज की आलू रहें, तो चार आलू भी परफेक्ट रहते हैं, चाट बनाने के लिए आप जितने भी आलू लें, उससे दो टमाटर आपको जादा लेना है, टमाटर तयार है, मैस की हुए आलू एड़ कर देती हैं, टमाटर के साथ आलू को मैस करना है, और कुछ देर इसे पकने देना है, आलू मैस होने लगे हैं, लगभग इस प्रोसिस कुप करने में 5-7 मिनिट का वक्त लगता है, और ये टमाटर चाट बहुत आसानी से बन कर के तयार हो जाता है, जटपट बन कर तयार होने वाला चाट वास्तों में साही फ्लेवरों से भरपूर है, इसलिए तो चाट का राजा कहलाता है, थोड़ा सा चाट मसाला एड़ कर देंगे, और कोरिय अंडर लिप्स भी यहां एड़ कर देंगे, तयार है बनारस की फेमस टमाटरी चाट, चाट तयार होने के बाद इसमें घी डाला जाता है, यही इस चाट की इस पेसलिटी है, चॉप्ड ओनियन डाल देते हैं, थोड़े से नमक पार यहां एड़ कर देते हैं, आपके पास चिप्स बगर है, तो वो भी यहां पर एड़ कर सकते हैं, जीरे वाले चासने भी एड़ कर दीजिए, थो और यह सियों डाल देते हैं, आपके पास हरी चटनी या लेमन जूस है, तो उसे भी डाल सकते हैं, पर हमने दही एड़ किया है, इसलिए लेमन जूस नहीं डाला है, ककड़ी या मूली के बाड़ चुपे आप डाल सकते हैं, आपको पसंद है तो कुछ टमाटर के पीसों से डेक रूट किया है, तो तयार है, मेरे पूरे परिवार के लिए बनाजी टमाटर चाट, बहुत ही इजी रेसिपी है, इसे बनाए अपने फेमली मेंबर्स और फ्रेंड्स के साथ इंच्वाई कीजिए, रेसिपी अच्छी लगी है, तो सपोर्ट करना ना भूलें,